जय श्री कृष्ण दोस्तों, चलिए आज हम बनाते हैं मटर पुलाव। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट है। चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या चाहिए। इसके लिए हमें मसाले चाहिए तेज पत्ता, चक्रफूल, काली मिर्च, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, जीरा, ये है पनीर के टुकड़े, धनिया, किशमिश, काजू और ये हरी मिर्ची और नींबू, आधा नींबू लिया है और ये अदरक। इसके लिए एक कटोरी हमने मटर लिया है भरकर पूरा और इतना ही हमने चावल लिया है। एक कटोरी मटर, एक कटोरी चावल और ये तीन बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी में इसे बनाएँगे, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही स्वादिष्ट आता है। ये हमने चावल को भिगो लिया है, बस दस मिनट भिगोया है, इससे ज़्यादा नहीं। अब हम कुकर में डालेंगे देसी घी। तीन चम्मच हमने भर भर के देसी घी डाला है इसमें। अब ये सारे मसाले हम डाल देंगे। मैंने शाही जीरा लिया है इसके लिए, शाही जीरा का स्वाद थोड़ा अच्छा रहता है। अब इसको हम देसी घी में भूनेंगे। अब इसमें हम भूनेंगे काजू। काजू के लिए गैस थोड़ा धीमी कर दीजिए, बहुत ही जल्दी भुन जाता है, लाल हो जाएगा ये। इसमें डाले हमने अदरक। अदरक को थोड़ा हम भूनेंगे। भूनने के बाद हमने डाली इसमें हरी मिर्ची, इसको भी थोड़ा भूनेंगे। किशमिश, किशमिश थोड़ी सी ली है, अगर आपको पसंद ना हो तो किशमिश ना डालें। पनीर के टुकड़े थोड़े से और ये एक कटोरी मटर, इसे भी डालकर हम थोड़ा भून लेंगे। इसके बाद मैंने धनिया डाला है, हरा धनिया, हरा धनिया आधा डाला है, आधा मैं बाद में ऊपर से डालूँगी। और ये मैंने भीगे हुए 10-15 मिनट भीगे हुए चावल मैंने इसमें डाल दिए। बस इसको अच्छे से हल्के हाथों से इसको मिलाएँगे ताकि चावल ना टूटे। भीगा हुआ चावल है, टूट सकता है, इसलिए बहुत ही हल्के हाथों से मिला लेंगे इसे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है अभी से ये, खुशबू भी इसकी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू। नींबू डालने से चावल खिला खिला बनेगा। अब हम इसमें डालेंगे पानी। एक कटोरी चावल में मैंने दो कटोरी से कम पानी लिया है, दो कटोरी से थोड़ा सा कम बस। आप चावल के एक इंच ऊपर पानी रखिए बस। ये मैंने डाला सफ़ेद नमक बस। अब हम इसमें बंद कर देंगे इसे, कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एक सीटी आने देंगे। दोस्तों अगर आपको ये मटर पुलाव अच्छा लगे, टेस्टी लगे, घर पर बना के देखिए। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को।
एक सीटी आ गई है। अब हम इसे पाँच मिनट रुक कर दस मिनट रुक कर इसे खोलेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही स्वादिष्ट बना है ये। इसकी खुशबू इतना पूरे घर में महक रही है। ये देखिए मैं थोड़ा दिखाती हूँ आपको। आप इसको पाँच दस मिनट ऐसे ही छोड़ दिए ताकि थोड़ा सा चावल खुला खुला हो जाए। ये देखिए कितना बढ़िया सुंदर लग रहा है। खाइए इसके। Thank you.